प्रेंट्स वेलकम आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक्टु वैक में या फिर कमचारी गड़के को जाननी चाहिए इस तरह कि सारी जानकारी हमारे इस चैनल की माध्यम से आप सभी को अपलब्द कराई जाती है यदि आप से एक छोटी से रिक्वेस्ट यदि आप इस तरह की जानकारी चाहते हैं या फिर आप इस तरह से ग्राम पेचास से या मन्रेगा से किसी भी तरह से जुड़े हुए है friends या फिर आप मन्रेगा में भी काम करते हैं तो आपके इस तरकी जहनकारी भी friends इस चैनल की माध्यम से आपको फलब्द कराई जाती है तो please friends चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ तो उसका notification आप तक सबसे पहले पहुँच सके और सबसे पहले आप उस वीडियो को देख सके तो देखे friends, especially ये वीडियो हमारा मन्रेगा mobile monitoring system से related है जैसा कि आप सभी जानते है friends से कुछ दिन पहले मन्रेगा में एक mobile monitoring system launch हुआ है जिसके माध्यम से जो हो जो स्रमिक होते है friends उनकी हाजरी एक mobile device के माध्यम से location based based photo के माध्यम से उनकी हाजरी friends से लगाई जाती है तो इसमें असल में क्या होता है friends कि इसमें हाजरी जो हो लगाने के बाद आप यह कैसे पता करेंगे कि जो मस्टर जारी हुई है friends उसकी हाजरी mobile monitoring device से ली गई है या नहीं तो देख सकते हैं जब आप friends वित्ती वक्तब में जाके इस तरह से मस्टर पूरा उपन करते हैं तो यहाँ पर आपको एक note से दिखाई देता है कि रोज हाइलाइटिंग येलो कलर इंडिकेट्स अटेंडेंस हैस बिन टेकन अवई mobile device यानि कि यह जो मस्टर आपको येलो कलर से दिखाई दे रहा है friends इसका मतलब यह है कि इस मस्टर का की अटेंडेंस जो हो वो मुबाइल डिवाइस से ली गई है इसमें friends एक फाइदा ये भी होता है इस तरह का की अटेंडेंस में सासन नहीं है ये इस तरह का option इसमें launch किया है तो आप देख सकते हैं कि मान लिजे कई बार ग्राम पंचात में जो अनादिकरत या इनलेगल मस्टर जारी होते है तो उनकी हाजरी जो हो इस डिवाइस से नहीं लिजे सकती कि friends क्योंकि इसमें location based photo किस्ती है तुरंत मलदूर साइट पे काम कर रहे होते हैं तब उसमें डिवाइस से photo किस्ती friends इसलिए जो अनादिकरत जो मस्टर होती है friends उसकी attendance इस डिवाइस से तो किसी तरह से नहीं लिजे सकती friends तो आप एक ऐसे समझ जाएंगे जैसे friends यदि इस मस्टर पे आपने खोला ये जनरल पवलिक के लिए है friends video यदि आपने इस मस्टर को उपन किया और यहाँ पर आपको yellow color से दिखाई देगा इसका मतलब यह है कि इस device से इस मस्टर के अटेंडेंस mobile monitoring device से की गई है और यदि यह white white दिखते है friends इसका background चले में आपको एक और white वाला भी दिखा देता हूं तो उसकी जो हो white दिखेगे इसका मतलब यह है कि इस device की इस मस्टर की attendance डिवाइस से नहीं लिएग यानि कि इसकी मस्टर में जो हो direct इसकी जो हो payment जो हो फिल की गई है फ्रंट से device की माध्यम से इसमें attendance नहीं हुई है या तर फ्रंटस के दो काराव हो सकते हैं कारान यह उसकता है कि इस Mr. न्यूyllसर्छ सकता है कि इस Mr. जो काम चल रहा हो तो काम किसी साइट-कर रहा हो और इन्होंने ौह ग्राम पंचेट्ने काम दूसरी साइट पे लगवा लिया हो इस तरह से जिए इस वज़े से फोटो नहीं ले पाए तो इसके काफी सारे काराण हो सकते हैं फिलाल हम काराण पर नहीं जाएंगे हमें सरिफ आपको इतना बताना है फिरेंट की आप कैसे चेक कर सकते हैं कि किसी मश्टर की attendance जो हो वो मौबाइल डिवाइस से ली गई है या नहीं ली गई है तो आप उसका यह फार्क रिफरंट्स यहां से आप देखेंगे यदि white background दिखाए दे रहा है master का तो इसका मतलब यह है कि इसकी attendance जो भो device के मद्ध हमसे नहीं ली गई है और यदि yellow background दिखाए दे रहा है तो इसका मतलब कि mobile device से इस master के attendance ली गई है तो यह master को जो वो कैसे निकालते हैं आप चलिए मैं इस विसे पर आपको step by step बते देता हूं कि master वित्ती वक्तव से कैसे निकालने के लिए simply आपको यहां पर आपको कोई भी एक बैजर open कर लेना है उसमें के search में आपको नरेगा MIS नरेगा MIS type करके search कर देना है जब आप नरेगा MIS type करके search करेंगे तो आपके सामने इस karşı नमबर वाली website नरेगा वाली ओपन होके आईगी calculation को कर लेते हैं फिल और उसके बाद यहाँ पर हम verify code वाले option पर click कर देते हैं जब आप सही से capture जो हो बो fill करके verify कर देंगे तो इसके बाद आपको financial year का option आएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं state वाला option दिखाई देगा तो आप friends भारत के किसी भी state में रहते हो आप यह जानकरी देख सकते हैं तो फिल हाल इस demo video के लिए friends में आपको मद्दपरदेश का देखा देता हूँ तो चली मैंने यहाँ पर मद्दपरदेश सेलेक्ट कर लिया है जब आप अपना state सेलेक्ट करेंगे तो इस तरह से फिल से friends आपको सामने एक अगला interface open होके जाएगा इस तरह से आप देख सकते हैं तो इसमें friends आपको नीचे scroll करना है इसको यह काफी लंबा page होता है friends इसको आप नीचे scroll करेंगे और नीचे scroll आपको करते जाना है friends उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको scroll करते हुए और 7 वाले option पर आ जाना है उसके बाद आप देखेंगे सटेटमेंट वाले option गईबाद पर 55 पर phone रिलीज वाला option दिखाई दे रहा है तो इसका पहला sub option आपको दिखाई दे रहा है किलिक करने के बाद जो आपने state select किया हुआ है friend first में उस state के सारे district आपके सामने यहाँ पर open होके जाएंगे आप यहां से देख सकते हैं अपनी कोई भी एक gram पंचायत यहां से select करेंगे जो भी आपकी gram पंचायत है तो यहां पर देखिये माले जी आपकी यह वाली gram पंचायत है तो उसके बाद आप देखिएंगे यहां पर आपके सामने यहां पर एक जो red number पर दिखाए दिरा है friends यह un-scaled वाला यह number आपको simply इस पर click कर लेना है यह hyperlink number है friends इस red वाले number पर आपको करना है click तो चलिए आप इस red number वाले number पर click कर लेंगे friends तो चलिए मैं कोई भी एक पंचायत का आपको click करके दिखा देता हूं तो चलिए मैंने red number पर click कर लिया है यह friends hyperlink number होता है आप उस पर click कर लेंगे उसके बाद देखेंगे कोई भी काम में आप यहां पर जो master क्रमां के friends आप यहां से देखेंगे तो देखें इस master की attendance जो हो भी mobile monitoring device से नहीं लगाई गई है तो इस तरह से आप सारी master का भी देख सकते हैं और उस तरह से आपकी ग्राम पंचायत का आप चेक कर सकते हैं तो यह थी friends सारी process उमेद करता हूं यह पूरा video आप आप को समझ में आया हुगा तो चलिए friends मिलते हैं गले वीडियो में किसी और नहीं topic के साथ तब तक के लिए नमस्कार